आपकी आपको थोड़ा सा इसको समझाना पड़ेगा हमें आज। राहुल गांधी जाकर के विदेश में ये कहें कि भारत में सिखों के गुरुद्वारे जाने पर गुरुद्वारे जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे, इस आज़ादी पर हमको सवाल करना है, इसको हम, इसकी लड़ाई हमको लड़नी है। भाई ऐस, ये उनको कौन समझाएगा? मतलब किसने बताया होगा कि ऐसा बोलिए आप, या राहुल राहुल गांधी को खुद ही क्यों लगा होगा कि ऐसा बोलने से मेरा फायदा होगा? वाई, मैं कल से दो दिन से इस बात को सोच रहा हूं, क्यों क्यों बोलेंगे वो ये?
उनका एक्चुअली उन, उन्हें ऐसा लगता है कि भारत के खिलाफ, भारत की संस्कृति के खिलाफ, सनातन के खिलाफ और हिंदुत्व के खिलाफ बोलने से उन्हें फायदा हुआ। उनकी सीटें बढ़ के दुगनी हुई, पचास से निन्यानवे हो गई, लगभग दुगनी हुई, ठीक है, डबल हो गई।
डबल हो गई।
तो उनको लगता है कि मैं, मुझे फायदा हो रहा। और माफ करना सौरभ जी, ये जो देश एक हजार साल तक गुलाम रहा, एक हजार साल, ये देश एक हजार साल तक इसलिए गुलाम नहीं रहा कि बाबर बहुत बहादुर था, चंगेज खां बहुत बहादुर था, तैमूर लंग बहुत बहादुर था। ये देश इसलिए गुलाम हुआ है कि इस देश में कुछ जयचंद थे।
तो आप राहुल गांधी को भी जयचंद मानते हैं
ना? मैंने ये नहीं कहा। आप अपनी बात मेरी तरह से, म, म, मेरी बात को अपनी तरह से मत समझिए, मेरी बात को मेरी तरह समझिए। राहुल गांधी जी को पता है कि हिंदुओं के अंदर, भारत के अंदर कुछ जयचंद थे, इसलिए, इसलिए भारत गुलाम हुआ।
हम्म।
तो उनको लगता है कि मैं उसी लाइन पे चलूं और क्योंकि उसी लाइन पे चल के उनका फायदा हो रहा है, इसीलिए वो ये लगातार कर रहे हैं, भारत की धरती पे भी कर रहे हैं। और इसको वो इंटरनेशनल लेवल पर जो मोदी का विरोध है उसको एक करके उसके लीडर बनना चाहते हैं।
नहीं तो आप फिर खुल के, मतलब आपने उनको देश विरोधी शब्द इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो किसी भी कीमत पर देश का विभाजन करना चाहते हैं, तो ये देश विरोधी होना हुआ कि नहीं हुआ? जो आदमी जयचंदों को इकट्ठा करके उनका वोट लेना चाहता है तो वो खुद जयचंद हुआ कि नहीं हुआ? आप क्यों थोड़ा बच बच के चल रहे हैं?
मैं बच के नहीं चल रहा, ये तो भारत सरकार को फैसला करना है, ये तो भारत की सर्वोच्च अदालत को फैसला करना है। पूरी दुनिया में मुझे एक नेता बताओ जो अपने देश के बाहर जाके अपने देश की बखिया उधेड़ता हो, एक बताओ, मैं चैलेंज करता हूं आपको, एक नेता बताओ। मैं हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा, हिंदुस्तान में तो होगा ही नहीं कोई। ओवैसी भी भारत के अंदर मोदी को क्रिटिसाइज करते हैं, ओवैसी, लेकिन भारत के बाहर जाके भारत को क्रिटिसाइज नहीं करता। अकेले नेता हैं राहुल गांधी जो जब देश के बाहर जाएंगे देश को नंगा करते हैं।
जी।
सिखों के ऊपर जो बयान दिया है, क्या ये देश को तोड़ने वाला बयान नहीं है?
अभी आपने कहा कि लोकतंत्र मर गया भारत में, विदेश में जाके लोकतंत्र को मारते हो। अगर लोकतंत्र मर जाता तो आप वायनाड से कैसे जीत जाते? लोकतंत्र मर जाता आप रायबरेली से कैसे जीत जाते? इसमें समझने में कोई रॉकेट साइंस नहीं है।
हम्म।
आखिर उनका मोटिव क्या है? उनका मोटिव सिर्फ ये है कि जो भारत विरोधी लोग हैं देश के अंदर भी और देश के बाहर भी, उनको इकट्ठा किया जाए और उनका लीडर बना जाए।
नहीं, अब ऐसा करके उनको लगता है कि देश उनको कोई पदवी दे देगा, कोई पद दे देगा, प्रधानमंत्री बना देगा, नेता बना देगा, ऐसा उनको लगता है।
दो जगह से जिता दिया,
नहीं, वो अलग बात है, लेकिन वो तो वो तो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं ना।
अलग कैसे? सौरभ जी, सवा, सवाल इस बात का है, इसी देश की जनता ने उन्हें जिताया दो जगह से।
हम्म। मैं फिर लेकिन सर मूल मूल बात पे आ रहा हूं। इन्होंने ये कहा राहुल गांधी जो कर रहे हैं वो राहुल गांधी ही कर रहे हैं, कोई ठीकरा उनके सलाहकारों पर मत फोड़ो। तो राहुल गांधी ने सोच समझ के किया, चाहे सिखों पर बोला हो, चाहे वो इल्हान उमर से मिले हो जो कि पीओ पीओके की पक्षधर है, कि पाकिस्तान को जाना चाहिए कश्मीर, उसकी पक्षधर है।
करेक्ट, करेक्ट।
क्या मिल जाएगा राहुल गांधी को इससे?
देखिए, आचार्य जी ने भी दो तीन बार कहा क्यों कर रहे हैं, इस पर बताया।
हम्म
आपने भी चार पांच बार सवाल पूछा क्यों कर रहे हैं।
वही सवाल है, क्यों?
इस डिजाइन को समझने के लिए थोड़ा आपको इतिहास में जाना पड़ेगा। और याद कीजिए जब सोवियत संघ टूटा था, जब सोवियत संघ का विभाजन हुआ, वो अमेरिकी और सीआईए का प्रोजेक्ट था, अमेरिका और यूरोप का प्रोजेक्ट था कि सोवियत संघ बहुत ताकतवर हो गया, बहुत बड़ा देश हो गया, बड़ा संपन्न देश हो गया, इसको तोड़ना जरूरी है। टूट गया सोवियत संघ। उस समय के अखबार और पत्रिकाएं, तब टेलीविजन चैनल तो इस तरह से होते नहीं थे, सोशल मीडिया तो था ही नहीं। अगर आप देखेंगे तो हर जगह हर थोड़े दिन पर यह छपता था कि नेक्स्ट is India,
अच्छा,
भारत को तोड़ने की जरूरत है
यूएसएसआर के विघटन के समय पर।
विघटन के बाद, यही एक देश है।
हम्म
देखिए, एक, एक डीप स्टेट की आजकल बात होने लगी, पहले तो नहीं होती थी, आजकल बड़ी चर्चा होती है। डीप स्टेट को हर देश में एक प्लायबल प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट, जो भी व्यवस्था हो उस देश की, वो चाहिए कि सरकार हमारी कठपुतली हो, हमारे वेस्टेड इंटरेस्ट को जो है वो सर्व करे। तो और दूसरा, आ, आप याद कीजिए कि खालिस्तान का ये विचार, ये विचारधारा, खालिस्तान को बनाया किसने? कांग्रेस पार्टी ने, इंदिरा गांधी ने। 1985 का चुनाव जीतने के लिए भिंडरावाले को खड़ा किया गया। ये जीबीएस सिद्धू की किताब है, उसमें बड़ा डिटेल में है कि किस तरह से खड़ा किया, क्या क्या योजना थी। तो अब, अब आप कहेंगे, अब अभी जो हुआ है उससे तो पता चलता है कि कांग्रेस यानी राहुल गांधी और जो खालिस्तानी तत्व हैं वो एक हो गए हैं। तो कहेंगे उन्होंने कांग्रेस ने खड़ा किया खालिस्तानियों को, तो खालिस्तानी कांग्रेस के विरोध में क्यों हो गए? तो आपको बेअंत सिंह को याद करना पड़ेगा। सरदार बेअंत सिंह जो पंजाब के मुख्यमंत्री थे, खालिस्तानी तत्वों को सबसे ज्यादा अगर किसी ने मरवाया तो बेअंत सिंह ने।
तब से ये खालिस्तानी कांग्रेस से नाराज है। राहुल गांधी ने जो इस यात्रा में किया है अमेरिका में, आप देखिए उनका बयान आता है सिखों के बारे में, सरासर झूठ कि भारत में असली लड़ाई यह है, पॉलिटिकल लड़ाई तो सुपरफिशियल है, असली लड़ाई है कि सिख पगड़ी पहन पाएंगे कि नहीं, कड़ा पहन पाएंगे कि नहीं, गुरुद्वारे जा पाएंगे कि नहीं। आपको भारत से किसी एक सिख का इस पर समर्थन नहीं मिला।